बिसमिल्ला रख्मान रहीम, Assalamualaikum everyone, Welcome back to our YouTube channel and welcome back to another vlog and other video कैसे हैं आप सब लोग, आज की वीडियो उन तमाम लड़कियों के लिए है जो college going, university going है क्योंकि आपने हर रोज university जाना होता है और हर रोज आप एक ही dress को repeat नहीं कर सकते तो इसलिए आपको बहुत सारे dresses की जुरूरत पड़ती है, तो आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि किस तरह आप budget में रहते हुए कम पैसों में एक stylish look को achieve कर सकते हैं, तो चलते हैं वीडियो को start करते हैं मेरा पहरा article है ये shirt, ये मेरी pink lips की shirt जो के मेरी बहुत ज्यादा favorite है क्योंकि ये पिल्कुल different print था, मैंने आज तक इस तरीके का print नहीं देखा, मेरी नजरों से नहीं गुजरा तो वो सिर्फ आप पे depend करता है कि आपने किस तरह कपड़े को अपने print को select करना है निकालना है जो आपको suit करें, ये थोड़ी सी मोटी lilan में है, अच्छा lilan के एक बात मुझे अच्छी नहीं लगती क्योंकि इसमें silvet बहुत जलती बढ़ जाती हैं, लेकिन ये कदरे बहत थी क्योंकि मोटी lilan थी, तो इसे मैंने एक simple A-line shirt बनाया, अच्छे ये lips जो है आप लोगों को नजर आ रहे होंगे, अब मैंने tailor को तो बहुत इच्छे तरीके से समझा दिया था, कि बई, ये lips तुमने उल्टे क्यों लगाए हैं, ऐसे hot होते हैं क्या, कि ते बाजी मुझ तो खेर कोई मसला नहीं, आप बन चुकी है, कुछ हो नहीं सकता, ऐसे front से ये open है, अच्छा ये overall आपने देख रहे होंगे, A-line shirt है, और front से ये open है, लेकिन front को मैंने open नहीं किया, अगर side से देखा जाए, तो मैंने इसके chalk भी नहीं रखे, ये बिलकुल एक frog की शकल में है और front पे देखा जाए, मैंने ये पटी लगाई है, लेकिन पटी को मैंने बंद रखाया, भई रिस्क नहीं ले सकते, college जाते होगे, या university जाते होगे, क्योंकि आप बैठते होगे, मतलब खुल जाते है, अगर ये open हो तो, तो ये उपर तक इस तरीके की पटी है, जो कि यह बंद है, और साथ ही मैंने इसका neck collar में बनाया है, क्योंकि ये collar जो है, college going, university going लड़कियों के साथ, बहुत ज्यादा अच्छा लगता है, बैन गला हो गया, collar हो गया, और इस तरीके की pockets, अच्छा देखा जाए, ये pockets सिर्फ उपर से बनी ही है, एक piece लेकर, जैसे के stitching हुई ह कोई proper pocket नहीं बनी ही, इस तरह pocket की shirts, मतलब बहुत ज्यादा stylish लगती है, ऐसे लगता है, अपने किसी brand की shirt पैनी ही है, यहां पर मैंने wood के जो होते हैं, button लगा ली है, जो के बहुत अच्छे लग रहे हैं, अच्छा मैंने थोड़ा सा color different कर दिया, pink में नहीं लगाए, बना black में लगाए, जो wood के होते हैं वो लगा दियो, और simple से मैंने इसके बाजू रखे, जैसे कि कफ है, कफ भी बहुत stylish लगता है, मतलब आप एक elegant look आती है, आपकी जब आप कफ वाले color वाली shirt पहनते हैं, तो मतलब एक बहुत decent look आती है, तो इस shirt को आप किसी भी jeans के साथ, यानि बहुत ज़्यादा stylish दिखती है, तो मैंने साथ में अपनी pictures भी attach कर दी हैं, कि आपको idea हो सके कि किस तरह आप dressing कर सकते हैं, stylish दिख सकते हैं, कि लोग आप से पूछें कि आपनी कौन सी brand की shirt पैनी भी है, तो luckily मुझे इसका stroller भी मिल गया था, जो मैंने इसके साथ pair up किया, औ next shirt की तरफ, लोगों के पास apple phone होते है, iphone होते है, मेरे पास apple का phone नहीं है, लेकिन मेरे पास apple की shirt है, जो मेरी सबसे favorite है, नहीं मैंने इस तरीके का print किसी को पहने वे देखा, अगर आप लोगों की नजर से ऐसा print गुजरा हो, तो मुझे comment section में जरूर बताएं, खैर ये मेरी बहुत ज्यादा favorite shirt है, ये मरीना कपड़ा है, थोड़ा सा मोटा, सर्दियों में चलने वाला, और इसमें सिल्विटे भी नहीं पढ़ती थी और ये कोई इतना हसीन था, कि जब मैं university पहन कर गई, और हर बंदे ने पूछा किया आपने कौन से brand की shirt पहनी गी है, इसकी finishing मैने कुछ इस तरीके की yellow कपड़े से करवा दी, क्योंकि थोड़ा सा तो different करना था ना, बिल्कुल black हो जाता तो वो ज्यादा अच्छा नहीं लगता, तो ये अच्छी long shirt मैंने बनवाई है, मतलब अच्छी खासी लंबी इसकी length है, अच्छा यहाँ पर जो है मैंने इसकी belt रख था, मेरे पास क्या, आप लोगों के पास भी कुछ ऐसे handbags होते हैं, जो expire हो जाते हैं, और उनकी front पर काफी buckles लगे वे होते हैं, तो मैं उन buckles को उतार देती हूं, और वो फिर मैं किसी dress पर लगा देती हूं, तो ये बिल्कुल वहाँ से मैंने buckles उतारा और इसको मैंने य elegant look आती है, आप बहुत stylish देखने हैं, तो ये थोड़ा सा deep भी हो जाए, तो इसको थोड़ा सा कम करने का ये तरीका होता है, कि नीचे आप camisole पहन ले, तो उससे भी थोड़ा सा cover हो जाता है, second one ये होता है, कि ये थोड़ा सा lose होता है, तो इसलिए इसकी length थोड़ी सी तो खुद को cover करने के लिए, इसके नीचे camisole पहनना बेहत जरूरी है, ये आप लोगों को stitching नजर आरी होगी, कि मैंने पीछे से बिला एक दो टांके लगा दिये थे, कि ये गला नीचे की तरफ नहीं आए, तो अगर इस तरीके का कुछ हो, और specially in next के साथ, जो है, camisole पह जो हुई है, yellow color से ही हुई है, simple plain बाजू है, लेकिन यहाँ पर आप मैंने एक button लगवाया, जो बिल्कुल mid में आपको देख रहा होगा, और मैं अभी आपको बताती हूँ, नीचे से मैंने इसकी एक जैसे पटी, इसको क्या बोलेंगे, एक पटी रखवा दी, ठीक है, इस आपने नीचे सर्दियों में high neck पहनावा होता है, तो आप नीचे high neck पहन के, उपर बाजू को इस तहां से बन करेंगे, तो बाजू थोड़ी सी उपर को उठ जाएगी, तो थोड़ी से different लोग काएगी, और बहुत stylish नजर आएगा, तो इस तहां आप अपने कपड़ों को थोड़ा सा stylish कर सकते हैं, दूसरे से different कर सकते हैं, तो मैंने इनकी prices नहीं बताई थी, मैंने pink shirt जो buy की थी, वो मेरे ख्याल में मैंने तीन साड़े तीन सो में ली थी, और जबके मैंने ये yellow shirt 500 में purchase की थी, और मैंने 6600 या 500 इसकी stitching दी, और देखें, under 1000 मुझे ये दोनों shirts इसको buy किया है, तो आपको खुद एक brand बनना चाहिए, तो खैर ये रही आज की वीडियो, अगर आप लोगों को मेरी आज की वीडियो अच्छी लगी हो, तो मुझे feedback ज़रूर देए, और comment section में comment करके मुझे बताएं, कि आप किस तरीके की वीडियो देखना चाहते हैं, औ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो मेरे चैनल को subscribe करते हैं, और like करना तो बनता है, अपना ख्याल रखें, दुआउं में याद रखें, thank you so much, love you all.